Television, democracy at work.
Bharat दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र। इस लोकतंत्र का मंदिर है संसद भवन, जहां होती है जन जन की आकांक्षाओं पर चर्चा और देश के भविष्य की दिशा तय। मौजूदा संसद भवन को बनाया गया था सौ साल पहले। इन सौ सालों में आवश्यकताओं के अनुरूप इसे कई बार रिपेयर और रेनोवेट किया जा चुका है, पर अब पुरानी संरचना में सीटिंग क्षमता बढ़ाना मुमकिन नहीं और ना ही मुमकिन है इंफ्रास्ट्रक्चर और टेक्नोलॉजी में सुधार कर उसे अपग्रेड करना। इसीलिए आज नया संसद भवन एक विकल्प नहीं, बल्कि इक्कीसवीं सदी के नए और आत्मनिर्भर भारत के लिए जरूरत बन गया है। एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को संजोए नया संसद भवन फैला होगा चौसठ हजार पांच सौ वर्ग मीटर के विशाल एरिया में, जिसका निर्माण इक्कीस महीनों यानी कि आजादी की पिछहत्तरवीं सालगिरह तक संपन्न कर लिया जाएगा और इसे खास बनाएगा हमारी सांस्कृतिक विविधताओं से प्रेरित इसका त्रिभुजाकार डिजाइन, जिसे बेहतर स्पेस मैनेजमेंट के लिए भूकंप रोधी सिस्टम के मुताबिक Z और Z plus level की सुरक्षा सुनिश्चित करने, इको फ्रेंडली ग्रीन कंस्ट्रक्शन से बिजली खपत को तीस प्रतिशत तक कम करने और अगले एक सौ पचास से ज्यादा सालों की जरूरतों पर खरा उतरने के लिए बनाया जाएगा। नए संसद भवन की कुल सीटिंग क्षमता पहले के मुकाबले एक सौ पचास प्रतिशत से भी अधिक होगी। मतलब अब Loksabha कक्ष में आठ सौ अट्ठासी, Rajyasabha कक्ष में तीन सौ चौरासी, जबकि संयुक्त संसद अधिवेशन में एक हजार दो सौ बहत्तर सांसदों की सीटिंग क्षमता होगी। साथ ही डिजिटल इंटरफेस और आधुनिक सुविधाओं से युक्त होंगे सांसद कार्यालय और Loksabha और Rajyasabha हॉल होंगे हाई क्वालिटी ऑडियो वीडियो और हर एक डेस्क इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से लैस। इसके अलावा यहां पर होगा भारत की भव्य विरासत को दर्शाता संविधान हॉल, पुस्तकालय, समिति कक्ष और भोजन क्षेत्र। मतलब कि नया संसद भवन होगा एक सौ तीस करोड़ देशवासियों की आशाओं को नई बुलंदियां देने वाला, हमारे देश के मजबूत लोकतंत्र को नए आयाम देने वाला, क्षेत्रीय कला, कौशल और कारीगरी की अद्भुत झलकियों को अपने कण कण में समाने वाला और विशाल स्पेस और चेंबर्स से कहीं बढ़कर हमारे देश के विराट लोकतांत्रिक लक्ष्यों को साकार करने वाला।
जैसे औपनिवेशिक काल के पुराने शहीद स्मारक के सामने हमने बनाया है नेशनल वॉर मेमोरियल, ठीक वैसे ही पुराने संसद भवन के सामने आज हम बनाने जा रहे हैं नए और आत्मनिर्भर भारत को समर्पित नया संसद भवन।
भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र और इस लोकतंत्र की सबसे खूबसूरत तस्वीर हमारा Parliament यानी संसद भवन, जहां पर जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि हमारे देश और राज्य का नेतृत्व करते हैं। हालांकि समय, जरूरत, आवश्यकता और भविष्य की चुनौतियों को देखते हुए चीजों को बदलना लाजमी हो जाता है और यही वजह है कि मौजूदा संसद भवन की जगह एक नए संसद भवन का निर्माण किया जा रहा है। संसद के इस नए भवन की जरूरत समय के साथ प्रासंगिक भी है, क्योंकि दो हज़ार छब्बीस में जब नए सिरे से परिसीमन होगा और आबादी के साथ संसदीय कार्यक्षेत्रों की संख्या बढ़ेगी, तब सुरक्षा, तकनीक और सहूलियत के लिहाज से भी नया संसद भवन जरूरी होगा। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि मौजूदा संसद भवन का महत्व कम होगा, बल्कि यह और भी बढ़ेगा। ब्रिटिश काल में बना मौजूदा संसद भवन अपनी गौरवशाली इतिहास और भारतीय लोकतंत्र की साल दर साल मजबूत होते सफर का गवाह है। इतिहास की अनगिनत घटनाओं और कहानियों को अपने में संजोए वर्तमान संसद भवन देश की कला और वास्तुशिल्प का एक बेजोड़ नमूना है, जो दुनिया की बेहतरीन इमारतों में से एक है। चलिए आपको लेकर चलते हैं इसके इतिहास में, जब इस संसद भवन के बनने की कहानी शुरू हुई।
नौ दशकों से भी ज्यादा वक्त का इतिहास संजोए संसद भवन की ये इमारत भव्यता और सादगी की अनोखी मिसाल है। इसने आजादी के आंदोलन को परवान चढ़ते देखा। इसी इमारत में भारतीय नेताओं ने विदेशी शासकों की हर उस पैरवी को परास्त किया जो भारत को कमजोर दिखा रही थी। इसी इमारत में आजादी की भारत के स्वर्णिम भविष्य की प्रतिज्ञा ली गई और यहीं रचा गया भारत का आईन यानी संविधान। आजादी के बाद लोकतंत्र के इसी मंदिर से जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों ने देश को नई दिशा दी, जिसके बलबूते देश आज इक्कीसवीं सदी में दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ रहा है। इस इमारत की तामीर की दास्तां भी कम दिलचस्प नहीं है। दरअसल उन्नीस सौ ग्यारह में आयोजित Delhi दरबार के दौरान जब किंग जॉर्ज पंचम ने देश की राजधानी को कलकत्ता से हटाकर Delhi लाने की घोषणा की, तभी से संसद भवन बनने की कल्पना आकार लेने लगी। किंग की घोषणा के बाद अप्रैल उन्नीस सौ बारह में ब्रिटिश वास्तुशिल्पी एडविन लुटियंस अपनी टीम के साथ नया शहर बनाने के लिए Delhi आए और फरवरी उन्नीस सौ तेरह में नई राजधानी बनाने की जिम्मेदारी संभालने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया। इस कमेटी के प्रमुख एडविन एन लुटियंस थे। कमेटी के अन्य सदस्यों में हर्बर्ट बेकर भी थे। इस कमेटी को आम बोलचाल में Delhi एक्सपर्ट के नाम से बुलाया गया। कमेटी ने काफी छानबीन के बाद तय किया कि नया शहर यानी नई Delhi बनाने के लिए सबसे सही जगह मालचा गांव के पास है। इसके साथ ही वायसराय भवन और सचिवालयों के लिए उन्होंने रायसीना की पहाड़ी को चुना। शुरू में नई Delhi के नक्शे में संसद भवन शामिल नहीं था। संसद भवन को शहर की योजना में बाद में शामिल किया गया। दरअसल उन्नीस सौ इक्कीस में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार लागू किए जाने के बाद जब वाइसराय की काउंसिल के सदस्यों की संख्या बढ़ने और भारत में दो सदनों वाली प्रणाली यानी Loksabha और Rajyasabha लागू करने का फैसला हुआ और तब काउंसिल हाउस के रूप में वर्तमान संसद भवन के निर्माण की रूपरेखा तैयार की गई।
तो ओरिजिनल जो मैप बनाया गया था जो नई नई Delhi का, उसमें संसद भवन नहीं था। संसद भवन का काम जो है एक काउंसिल चैम्बर के जरिए निपटा रहे थे वो, क्योंकि उस समय प्रतिनिधित्व जो था वो बहुत ही नियंत्रित था। लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस में जो मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए, तो जिसके जरिए एक दो सदनों की स्थापना की गई, जिसमें एक सदन था जिसको एक लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते थे और दूसरा सदन था जिसको वो काउंसिल ऑफ स्टेट्स बोलते थे। और उन्नीस सौ बीस में एक शाही उद्घोषणा, जॉर्ज पंचम के तहत एक शाही उद्घोषणा के तहत में एक तीसरा चैम्बर भी स्टैब्लिश किया गया जिसको चैम्बर ऑफ प्रिंसेस बोलते थे।
नया शहर बनाने का प्रस्ताव पारित होने के बाद एडविन लुटियंस ने शहर की सामान्य रूपरेखा के अलावा वायसराय भवन और वॉर मेमोरियल आर्च, जिसे अब इंडिया गेट कहा जाता है, इसका नक्शा बनाया। वहीं जब संसद भवन बनाने की बात हो गई तब हर्बर्ट बेकर ने सचिवालयों और संसद भवन को डिजाइन किया। हालांकि संसद भवन के डिजाइन और आकार को लेकर लुटियंस और बेकर के बीच जबरदस्त मतभेद था, लेकिन तत्कालीन वाइसराय हार्डिंग के नेतृत्व में समिति ने बेकर के हक में फैसला सुनाया और आखिरकार एक गोलाकार प्रारूप को स्वीकृति दी गई।
हर्बर्ट बेकर ने जो जो योजना बनाई थी उसके तहत एक समान बाहु त्रिकोण का, का की, की उसने एक योजना बनाई थी। लटियंस इस बात से सहमत नहीं थे और उस समय कुछ और भी बातें हो रही थी कि इसका जो है वो खर्च कम किया जाए। फिर उन्होंने जो कोलिजियम का डिज़ाइन है, रोम में जो कोलिजियम है, एम्पी थिएटर जो है, उसके डिज़ाइन के बेसिस पे एक गोलाकार डिज़ाइन का सुझाव दिया और गुंबद को भी की भी ऊंचाई कम करने के का सुझाव दिया गया और यही सुझाव पारित हो गया, जिसकी वजह से Parliament हाउस एक एक गोलाकार के रूप में बना, मतलब उस समय एक काउंसिल हाउस के रूप में बना।
सारी औपचारिकताएं पूरी करने के बाद बारह फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस को Duke of Connaught Prince Arthur ने संसद भवन की नींव रखी और छह साल की कड़ी मेहनत के बाद ये भव्य इमारत अपने वजूद में आई। अठारह जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को एक शानदार समारोह में लॉर्ड इरविन ने हर्बर्ट बेकर द्वारा दी गई सोने की चाबी से संसद भवन का उद्घाटन किया। इस इमारत को बनाने में उस समय कुल तिरासी लाख रुपए खर्च हुए और हजारों मजदूरों, कलाकारों ने इसे बनाने में अपना बहुमूल्य योगदान दिया।
अपनी भव्यता और कलात्मक बनावट के साथ ही बेहतरीन वास्तुकला के उत्कृष्ट नमूनों को अपने में समेटे संसद भवन दुनिया के शानदार भवनों में से एक है, जिसे देखने दुनिया भर से लोग आते हैं। अपने गोलाकार डिजाइन के चलते शुरू में इसे सर्कुलर हाउस कहा जाता था। संसद की इमारतों में संसद भवन, संसदीय सौध, स्वागत कार्यालय और संसदीय ज्ञानपीठ या संसद ग्रंथालय शामिल है। इन सभी को मिलाकर संसद परिसर या Parliament स्टेट कहा जाता है। लंबे चौड़े लॉन, जलाशय, फव्वारे और शानदार सड़कों से सुसज्जित संसद भवन का सारा परिसर सजावटी लाल पत्थर की दीवारों और लोहे की खिड़कियों के साथ ही लोहे के विशाल दरवाजों से घिरा हुआ है। संसद भवन का डिजाइन यूरोपीय, भारतीय और इस्लामिक वास्तुकला का मिला-जुला रूप है। गोलाकार रूप में बना संसद भवन छह एकड़ में फैला हुआ है, जिसका व्यास पाँच सौ साठ फुट और परिधि एक मील की एक तिहाई यानी पाँच सौ छत्तीस दशमलव तीन तीन मीटर है। इस भवन के चारों तरफ दस मीटर ऊंची जालीदार बलुआ पत्थर की बाउंड्री है। संसद भवन में कुल बारह द्वार हैं, जिनमें पांच द्वारों के ऊपर मंडप बने हुए हैं। संसद मार्ग पर स्थित गेट नंबर एक इसका मुख्य गेट है। संसद भवन की पहली मंजिल पर खुले गोलाकार बारामदे के किनारे किनारे समान दूरी पर क्रीम रंग के बलुई पत्थर के सत्ताईस फीट ऊंचे एक सौ चौवालीस विशाल खंभे हैं, जो इसकी सुंदरता में चार चांद लगाते हैं।
मूलतः ये एक दो स्टोरेड बिल्डिंग था ये। अभी तो मतलब, और उन्नीस सौ छप्पन में दो इसमें फ्लोर्स और ऐड किए गए थे। तो मूलतः ये एक दो टू स्टोरेड बिल्डिंग था, जिसमें नीचे में रेड सैंडस्टोन था और ऊपर में जो क्रीमी सैंडस्टोन था, बिल्कुल उसी तरह का कॉम्बिनेशन जैसा कि आप वाइसरॉय हाउस या राष्ट्रपति भवन में देखने को मिलता है, है ना। और नीचे में जो वो जो भूमि तल जो था और जो उसके ऊपर का जो तल था उसमें कॉलम्स थे, एक सौ चौवालीस कॉलम्स थे, टस्कन कॉलम्स थे, पतले कॉलम्स थे और एक गोलाकार था इसका।
संसद भवन का केंद्र बिंदु है इसका विशाल Central Hall यानी केंद्रीय कक्ष। इस कक्ष का मुख्य आकर्षण है इसका अंठानवे फीट व्यास और एक सौ अठारह फीट ऊंचा विशाल गुंबद, जो दुनिया के शानदार गुंबदों में से एक है। जनवरी उन्नीस सौ पचास में इस कक्ष का नाम रखा गया था Central Hall. इससे पहले इसे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहा जाता था। यहीं से विश्व की महान हस्तियां सांसदों को संबोधित करती आई हैं। इस Central Hall का बड़ा ही ऐतिहासिक महत्व है। भारत के संविधान सभा की बैठक उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ उनचास तक इसी हॉल में हुई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों ने भारतीयों के हाथों सत्ता का हस्तांतरण इसी कक्ष में किया था। इस हॉल का प्रयोग अब दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के लिए और राष्ट्रपति के अलावा विशिष्ट अतिथियों, राज्याध्यक्षों और शासनाध्यक्षों आदि के अभिभाषण के लिए किया जाता है।
माननीय सभासदों, महामहिम राष्ट्रपति जी।
Central Hall में लोहे के खंभे पर पंखे उल्टे लगे हुए हैं। इसकी दीवारों पर ब्रिटिश शासन के समय के बारह प्रदेशों के राज्य चिन्ह लगे हुए हैं, जो राष्ट्रीय एकता के प्रतीक हैं। Central Hall के तीन ओर Loksabha, Rajyasabha और ग्रंथालय के तीन चेंबर हैं। इन तीन चेंबरों के चारों ओर एक चार मंजिला गोलाकार इमारत बनी हुई है, जिसमें मंत्रियों, संसदीय समितियों के सभापतियों, पार्टी के कार्यालयों, Loksabha और Rajyasabha सचिवालयों के महत्वपूर्ण कार्यालयों के साथ ही संसदीय कार्य मंत्रालय के कार्यालयों के लिए जगह की व्यवस्था की गई है। इन चेंबरों के साथ ही जुड़े हैं पूरी तरह से सजे हुए दो गलियारे, जिन्हें भीतरी और बाहरी लॉबी कहा जाता है। बेहतरीन फर्नीचर से सुसज्जित इन लॉबियों में सदस्य आपस में विचार विमर्श करते हैं।
Loksabha कक्ष में पाँच सौ पचास सदस्यों के बैठने की व्यवस्था है। ये अर्धगोलाकार कमरा अड़तालीस सौ स्क्वायर फीट क्षेत्र में फैला हुआ है। इस कमरे में देश के नागरिकों द्वारा चुने गए पाँच सौ तैंतालीस सदस्य बैठते हैं। Loksabha चेंबर की सीटें छह भागों में विभाजित हैं। प्रत्येक भाग में ग्यारह पंक्तियां हैं। Loksabha में बिछाया गया कालीन हरे रंग का है, जो ये दर्शाता है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। इस कमरे में लकड़ी पर बहुत ही सुंदर कारीगरी की गई है। इसकी पहली मंजिल पर लॉबी में पत्रकारों और मेहमानों के लिए बैठने का इंतजाम है। इसकी दीवारों पर ब्रिटिश राज के भारत के पैंतीस प्रांतों के तांबे से बने राज्य चिन्ह जड़े हुए हैं। Loksabha अध्यक्ष का आसन चेंबर के केंद्र में ऊंचे प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है, जो अर्धवृत्ताकार छोरों से जुड़ा हुआ है। अध्यक्ष की पीठ के ठीक ऊपर लकड़ी के बने पैनल को मशहूर वास्तुकार सर अल्बर्ट बेकर ने तैयार किया था। इस पैनल पर संस्कृत भाषा में लिखा आदर्श वाक्य धर्म चक्र प्रवर्तनाय अंकित है, जिसका मतलब है धर्म परायणता के चक्रवर्तन के लिए। अतीत काल से ही भारत के शासक धर्म के मार्ग को ही आदर्श मानकर उस पर चलते रहे हैं और उसी मार्ग का प्रतीक धर्म चक्र भारत के राष्ट्र ध्वज और राज्य चिन्ह पर सुशोभित है। अध्यक्ष के आसन के ठीक सामने कलापूर्ण नक्काशी के बीच भारतीय विधायी सभा के प्रथम निर्वाचित अध्यक्ष विट्ठल भाई पटेल का चित्र लगा हुआ है। स्पीकर की कुर्सी के ठीक नीचे Loksabha महासचिव और अन्य अधिकारी बैठते हैं। इसी सदन में बैठकर सत्ता और विपक्ष के नेता अपनी बुद्धिमत्ता और विवेक से नए विधेयक पारित करते हैं, जिससे देश को नई दिशा मिल सके।
जब हम बात करें लेजिस्लेटिव असेंबली के बीच के बारे में, जो कि आगे चल के Loksabha बना, तो ये जो है ये अर्ध एक अर्ध गोलाकार स्ट्रक्चर था। इसके बारे में दो बातें बड़ी मशहूर थी। एक कि जब ये शुरू शुरू ये का, काम करना शुरू हुआ इसका करके, जब उसके इंडिपेंडेंस के बाद में, तब ये महसूस किया गया कि बहुत सारी बातें जो होती थी वो इको करती थी।
तो बहुत व्यवधान हो रही थी बहस में, तो जिसकी वजह से सीलिंग को नीचे किया गया, जिसकी एक फॉल सीलिंग देके उसको नीचे किया गया और साइड में जो बालकनीज थे उनको थोड़ा सा तिरछा करके आगे किया गया, जिसकी वजह से जो है वो जो है इको की जो समस्या है उसको कम करके गई। और ये वही जगह थी जहां पर उन्नीस सौ उनतीस में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने जो पब्लिक सेफ्टी बिल या फिर जो ट्रेड डिस्प्यूट्स बिल है उसके खिलाफ में यहाँ पर बम फेंका था।
Rajyasabha चैम्बर भी Loksabha की तरह ही है, लेकिन यह आकार में छोटा है। इसमें दो सौ पचास सदस्यों के बैठने की जगह है। Rajyasabha चैम्बर आधुनिक ध्वनि उपकरण, स्वचालित मतदान रिकॉर्डिंग और भाषांतरण प्रणाली से सुसज्जित है। यहां भी Loksabha के समान ही सार्वजनिक दीर्घा, दर्शक दीर्घा, प्रेस दीर्घा, राजनयिक दीर्घा और सभापति दीर्घा की व्यवस्था है, जहां से बैठकर Rajyasabha की कार्यवाही को देखा जा सकता है। Rajyasabha भवन में फर्श पर बिछाई जाने वाली कालीन का रंग लाल है, जो शाही भाव के साथ ही स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान का प्रतीक है। यहां भारत के रजवाड़ों के एक सौ दो राज्य चिन्ह लगे हुए हैं। आजाद भारत में सुप्रीम कोर्ट के अस्तित्व में आने के बाद अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ अट्ठावन तक चेंबर ऑफ प्रिंसेस ही भारत के उच्चतम न्यायालय का भवन था और यहीं से सुप्रीम कोर्ट चलता था। उन्नीस सौ अट्ठावन में सुप्रीम कोर्ट के लिए अलग भवन बनने के बाद इसे लाइब्रेरी कक्ष बना दिया गया। यहीं पर हिंदी और अंग्रेजी में लिखे गए भारत के संविधान की मूल प्रति रखी गई है। देश भर के चित्रकारों की बनाई एक सौ चौबीस पेंटिंग्स इसकी दीवारों पर है।
ये चैम्बर ऑफ प्रिंसेस को बाद में लाइब्रेरी के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया, लेकिन ये वही जगह है जहां पर से सुप्रीम कोर्ट ने पहले दस साल काम किया था। नई बिल्डिंग बनने के पहले सुप्रीम कोर्ट जो है पहले दस साल सुप्रीम कोर्ट ने यहीं से काम किया था। और दूसरी बात कि जो कैलीग्राफ्ट कॉपी है, जो सुलेखित प्रति है, जो Constitution की इंग्लिश और हिंदी दोनों की, ये लाइब्रेरी में ही रखी गई है।
संसद भवन के गेट नंबर एक के सामने बने गोलाकार भवन में इसका स्वागत कार्यालय है। उन्नीस सौ पचहत्तर में बना यह स्वागत कार्यालय संसद की कार्यवाही देखने आने वाले आगंतुकों के स्वागत के लिए हमेशा तैयार रहता है। कल्पना की दृष्टि से अनूठे इस स्वागत कार्यालय की वास्तुकला में प्राचीन और नए दोनों रूपों का मिलन दिखता है। इसका बाहरी भाग लाल बलुआ पत्थर से बना है, जबकि भीतरी भाग पर लकड़ी की लाइनिंग का काम है, जो गर्मजोशी और स्वागत की भावना बिखेरती है। मूल संसद भवन में तीन चेंबर थे, the Central Assembly, the Council of State और the princess chamber. आजादी के बाद संसद के कामकाज में कई गुना बढ़ोतरी होने से दोनों सभाओं के सचिवालयों के लिए नए कार्यालय बनाने की मांग बढ़ने लगी। तब सदस्यों की जरूरतों को पूरा करने और उन्हें मिलने वाली सुविधाओं में बढ़ोतरी करने के लिए संसदीय सौध का निर्माण किया गया। नौ दशमलव आठ एकड़ में फैले इस भवन का निर्माण उन्नीस सौ सत्तर से उन्नीस सौ पचहत्तर के दौरान हुआ। इस भवन का डिजाइन केंद्रीय लोक निर्माण विभाग के मुख्य वास्तुविद जे एम बेंजामिन ने किया था। पैंतीस हजार वर्ग मीटर में बने इस भवन के बीच का भाग छह मंजिला है, जबकि आगे पीछे का भाग तीन मंजिला है। मई दो हज़ार दो तक संसद ग्रंथालय संसद भवन में ही स्थित था, लेकिन संसद सदस्यों को प्रभावी, कुशल और आधुनिक शोध और सूचनाएं उपलब्ध कराने के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में एक नए भवन का निर्माण शुरू किया गया, जो दो हज़ार दो में पूरा हुआ। इस भवन को संसद ग्रंथालय भवन के साथ ही संसदीय ज्ञान पीठ भी कहा जाने लगा। उन्नीस हजार वर्ग मीटर में फैले इस भवन में करीब तीस लाख ग्रंथों को रखने की व्यवस्था है। संसदीय ज्ञानपीठ हर तरह के अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है।
बाद में विस्तृत होके कुछ और बिल्डिंग्स बने, जैसे कि एक रिसेप्शन आ, आ गया, रिसेप्शन जहां पर आप सबसे पहले जाते हैं तो एक रिसेप्शन हॉल है वो करने के लिए। इसके अलावा दो और बड़ी बिल्डिंग्स है जिस, जिसका जिक्र होना इम्पोर्टेंट है। एक जो है Parliament Library बिल्डिंग, जो कि दो हज़ार दो में बनी Parliament Library बिल्डिंग, और ये जो बिल्डिंग्स थी एक दो हज़ार दो में बनी और एक जो कि जो Parliament एनेक्स है दो, ये दो बिल्डिंग्स की ये खासियत है कि एक तरफ जो है लटियंस या फिर बेकर की जो औपनिवेशिक शैली जो है उसके विपरीत में ये एक भारतीय शैली में बनाए गए हैं और ये आधुनिकता का प्रतीक भी है, नए राष्ट्र के आधुनिकता का प्रतीक भी है।
विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश भारत में संसद भवन लोकतंत्र का वो मंदिर है जहां राष्ट्र के समग्र क्रियाकलापों पर चर्चा होने के साथ ही देश को नई दिशा देने के लिए नियम कायदे बनाए जाते हैं। ये सम्मानीय सदन सत्य और आदर्शों की उच्च परंपराओं से प्रेरित है। संसद भवन की दीवारों पर अनेक महान वाक्य और सूक्तियां अंकित हैं जो दोनों सदनों को विचार विमर्श के लिए प्रेरणा का स्रोत देती हैं। यहां आने वाले हर व्यक्ति का ध्यान बरबस ही इन पंक्तियों की ओर खींचा चला जाता है। संसद भवन में प्रवेश करते ही उपनिषदों से संस्कृत में लिखी एक सूक्ति हमें राष्ट्र की प्रभुता का, जिसका प्रतीक संसद है, उसका स्मरण कराती है, जिसका मतलब है द्वार खोल दो लोगों के हित और दिखा दो झांकी, जिससे अहो प्राप्ति हो जाए सार्वभौम प्रभुता की। वहीं जब हम केंद्रीय कक्ष को जाने वाले रास्ते में गुंबद की ओर देखते हैं तो वहां अरबी में एक सूक्ति नजर आती है जिसमें कहा गया है कि लोग स्वयं ही अपने भाग्य के निर्माता हैं। Central Hall के द्वार के ऊपर पंचतंत्र से संस्कृत में एक पद्यांश लिखा हुआ है जिसका अर्थ है ये मेरा है और वो पराया है। इस तरह की धारणा संकीर्ण मन वालों की होती है, लेकिन विशाल हृदय वालों के लिए सारा विश्व ही उनका कुटुंब होता है। ऐसे अनेक प्रेरणादायक और महान वाक्य संसद भवन की दीवारों पर उत्कीर्ण हैं जो हमें लोकतांत्रिक प्रक्रिया को और मजबूत बनाने के लिए लगातार प्रेरित करते रहते हैं।
श्लोक या अभिलेख जो पाए जाते हैं, इनके बारे में तीन या चार बातें मैं आपको बताता चलूं कि ये चाहे तो संस्कृत में या अरबी में अभिलेखित है, ये अलग अलग स्रोतों से लिए गए हैं। ये बहुत प्रमुख स्थानों पे अंकित है जहां पर आपकी नज़र जाती है, तो चाहे तो वो सेंट्रल असेंबली हो गया या फिर Loksabha का एंट्रेंस के पास जो डोम हो गया या जो छह लिफ्ट हैं उनके पास जो गुंबद है वहाँ पे है। तो इसको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते, ये आपको देखेंगे करने के लिए।
संसद भवन में जाने वाला हर व्यक्ति इसके बाहरी गोलाकार गलियारों में भित्ति चित्रों से सुशोभित दीवारों को देखकर मंत्रमुग्ध हुए बिना नहीं रह सकता। ये चित्र भारत के महान कलाकारों की कलाकृतियां हैं जिनमें वैदिक काल से लेकर ब्रिटिश काल होते हुए उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी हासिल होने तक के देश के लंबे इतिहास के कुछ दुर्लभ दृश्य दर्शाए गए हैं। ये कलाकृतियां तत्कालीन समाज में रहने वाले व्यक्तियों के जीवन, संस्कृति और परंपराओं का प्रतीकात्मक रूप हैं।
साथ ही ये कलाकृतियां भारत में विकसित महान सभ्यताओं, साम्राज्यों के साथ ही महान राजाओं, योद्धाओं और ऋषियों जिन्होंने अपने प्रयासों से हमारे देश को गौरवान्वित किया है, उनकी याद दिलाती है। संसद भवन परिसर में लगी मूर्तियां और प्रतिमाएं उन महान शासकों और विभूतियों की याद दिलाती हैं जिन्होंने देश को मजबूत बनाने, उसे संवारने और एक महान परंपरा को आगे बढ़ाने में अतुलनीय योगदान दिया। वो चाहे संसद भवन के गेट नंबर पांच के सामने प्रांगण में लाल बलुआ पत्थर की पीठिका पर बांसुरी लिए हुए चंद्रगुप्त मौर्य की प्रतीकात्मक प्रतिमा हो या गेट नंबर बारह के पास चेतक घोड़े पर सवार महाराणा प्रताप की अठारह फीट ऊंची कांस्य की प्रतिमा हो या फिर छत्रपति शिवाजी महाराज, कित्तूर रानी चेन्नम्मा, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी या फिर स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा हो। अनेक महान विभूतियों की ये प्रतिमाएं हमें याद दिलाती हैं कि राष्ट्र सबसे पहले है और राष्ट्र से बढ़कर कुछ भी नहीं। इसी तरह संसद भवन के केंद्रीय कक्ष की दीवारों पर लगे चित्र, Rajyasabha चेंबर और उसके भीतरी लॉबी में लगे चित्र, Loksabha चेंबर और उसके भीतरी लॉबी में लगे चित्र, संसद भवन समिति कक्ष में लगे चित्रों के साथ ही संसदीय संग्रहालय और अभिलेखागार में लगे चित्र उन महान लोगों की महान गाथा कहती नजर आती हैं जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में अपना अमिट योगदान देने के साथ ही इस पवित्र भवन के छत के नीचे भारतीय लोकतंत्र को और मजबूत बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। इन सब के अलावा लंबे चौड़े लॉन, जलाशय, फव्वारे, साफ सुथरी सड़कें अपनी अलग छटा बिखेरने के साथ ही संसद भवन की सुंदरता को और ज्यादा निखारते हैं। इन सब के साथ ही बहुत ही जियोमेट्रिकल ढंग से बनाई गई बाहरी दीवारों पर मुगल कालीन जालियां किसी झरोखे से कम नहीं हैं।
संसद भवन संसद भवन हमेशा परिवर्तनशील रहा है, हमेशा उसमें बदलाव होता रहा है, लेकिन कुछ बातें जो हैं या कुछ मूल्य जो है हमेशा बरकरार रही हैं। ये एक कि ये हमेशा से सांस्कृतिक और सामाजिक विविधता का एक प्रतीक रहा है। दूसरा, इसका समावेशी स्वरूप जो है, जिसमें क्षेत्र हो गया, धर्म हो गया, समुदाय हो गया, जाति, जनजाति, भाषा, विचारधारा, ये सभी तरह के विचारों को इसमें इसमें समावेश किया गया है या उसको प्रतिनिधित्व मिला है इसके अंदर में। और तीसरी बात, हास्य, व्यंग, विनोद, बहस, चर्चा, वार्ता, आलोचना, सहिष्णुता, इसके मूल्य रहे हैं, शुरू से इसके मूल्य रहे हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं, ये प्रवृत्तियां जो हैं, उसकी बनावट में, उसकी आर्किटेक्चर में, उसके भाषण में, उसके अंदर जो वार्ता हुई है, उसकी नीतियां जो यहाँ ली गई हैं, उन सब में भी प्रतिलक्षित होती है।
संसद भवन एक जीवित विरासत स्थल है। आजादी के पहले संसद भवन को परिषद सदन कहा जाता था और उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी के बाद परिषद सदन का नाम बदलकर संसद भवन रखा गया। ये आजादी से पहले और उसके बाद कई ऐतिहासिक पलों का साक्षी रहा है। संसद भवन देश के संविधान बनने के एक एक पल को खुद में समेटे हुए है। दुनिया के किसी भी गणतांत्रिक देश का सबसे बड़ा लिखित संविधान यानी भारत का संविधान, संविधान को मूर्त रूप संसद भवन में ही दिया गया। संसद भवन के केंद्र बिंदु यानी Central Hall में भारत की संविधान सभा की बैठक उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ उनचास तक हुई थी। Central Hall ने भारतीय संविधान के बनने के दौरान हुई अनगिनत गहन बहसें और चर्चाएं देखी हैं। संसद का केंद्रीय कक्ष वही ऐतिहासिक जगह है जहां भारत की संविधान सभा ने नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को पहली बैठक की थी।
हमारा देश पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अंग्रेजों की दासता से मुक्त हुआ।
I have a message from His Majesty the King to deliver to you today.
उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों ने भारतीयों के हाथों सत्ता का हस्तांतरण संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में किया।
This is His Majesty's message. On this historic day, when India takes her place as a free and independent dominion in the British Commonwealth of Nations, I send you all my greetings and heartfelt wishes.
पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की रात को Pandit Jawaharlal Nehru का tryst with destiny भाषण का गवाह भी संसद भवन ही बना।
Long years ago, we made a tryst with destiny, and now the time comes when we shall redeem our pledge. At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and freedom.
छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का संविधान लागू होने से पहले छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसे अपनाया गया। संसद भवन संविधान को औपचारिक रूप से अपनाए जाने से एक दिन पहले यानी पच्चीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को डॉक्टर बी आर अंबेडकर के ग्रामर ऑफ एनार्की भाषण का साक्षी रहा है।
Our difficulty, as I said, is not about the ultimate future. Our difficulty is how to make the heterogeneous mess that we have today
इस भाषण में अंबेडकर ने देश को मिलने वाले संविधान की खासियत को बताया, साथ ही संविधान को लागू करने में आने वाली चुनौतियों को भी देश के सामने रखा।
take a decision in common and march in a cooperative way on that road which is bound to lead us to unity.
आजादी के बाद हुए पहले आम चुनाव के बाद देश की पहली संसद का पहला सत्र तेरह मई उन्नीस सौ बावन को शुरू हुआ था। इस दिन Rajyasabha और Loksabha की पहली बैठक हुई। ये पहले आम चुनाव में चुने गए सांसदों की पहली बैठक थी। जोश उत्साह से भरे सांसदों पर नया राष्ट्र बनाने और चलाने की जिम्मेदारी थी।
A moment.
इस जिम्मेदारी को सांसदों ने संसद भवन में बैठकर ही एहसास किया।
Mr. Bishop pointing out features of interest building to President.
संसद भवन कई गणमान्य विदेशी मेहमानों के भव्य स्वागत का भी साक्षी रहा है।
First time the United States President is stepping into this.
Insist that Pakistan's leaders that terrorist safe havens within their borders are unacceptable.
कई देशों के राष्ट्रीय अध्यक्षों ने संसद भवन में सांसदों को संबोधित किया है।
And that terrorists. For in Asia and around the world, India is not simply emerging. India has emerged.
इसके लिए संसद भवन के Central Hall का इस्तेमाल किया जाता है।
Своего выступления имеющейся у нас информации, абсолютно достоверной информации. Согласно
Rajyasabha की ओर से जारी किया गया दो हज़ार अठारह का कैलेंडर इसी मायने में खास था। इसमें संसद को संबोधित करने वाले बारह शीर्ष विश्व नेताओं को शामिल किया गया। इसमें विश्व इतिहास में अमिट छाप छोड़ने वाले एक दर्जन शीर्ष नेताओं को जगह दी गई। एक नजर इन नेताओं पर डालते हैं। Loksabha और Rajyasabha में किसी विधेयक पर गतिरोध होने पर हमारे संविधान के अनुच्छेद एक सौ आठ में संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है। संसद भवन अब तक तीन बार किसी विधेयक के लिए संयुक्त बैठक का गवाह बना है। पहली संयुक्त बैठक दहेज निषेध विधेयक उन्नीस सौ उनसठ में कुछ संशोधनों को लेकर दोनों सदनों के बीच असहमति होने पर छह और नौ मई उन्नीस सौ इकसठ में आयोजित की गई। दूसरी संयुक्त बैठक बैंककारी सेवा आयोग निरसन विधेयक उन्नीस सौ सतहत्तर को Rajyasabha से अस्वीकार किए जाने के बाद सोलह मई उन्नीस सौ अठहत्तर को हुई। तीसरी संयुक्त बैठक Loksabha से पारित और Rajyasabha से अस्वीकृत prevention of terrorism ordinance POTO के स्थान पर प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म बिल दो हज़ार दो पर विचार करने के लिए छब्बीस मार्च दो हज़ार दो को आयोजित की गई। संसद भवन ने देश के सामाजिक आर्थिक परिवर्तन में योगदान देते हुए एक लंबा सफर तय किया है। संसद भवन देश हित में समाज के सभी वर्गों के कल्याण के लिए बने तमाम कानूनों का साक्षी रहा है।
संसद भवन उन्नीस सौ बावन में हुए पहले आम चुनाव के बाद से अब तक करीब चार हजार कानून बनने का गवाह है। संसद भवन बुलंद सोच वाले वक्ताओं का संगम स्थली है, जहां देश के हर नागरिक की आवाज गूंजती है।